हाय दोस्तों, हमारे इस वीडियो पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको बताएँगे कि जो हमारे बच्चे हैं, बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो उनका माइंड बहुत तेज़ होता है। कई टीवी जो शो हुए हैं तो उन बच, उनमें शो में उन बच्चों के बारे से जब जीके के, साइंस के प्रश्न पूछे गए, वो उन्होंने सही सही जवाब दिए। और बहुत ही छोटे बच्चे, मान लीजिए दो साल के, चार साल के, पाँच साल के, कोई बच्चे ऐसे होते हैं कि वो गाने में बहुत तेज़ होते हैं, संगीत में बहुत तेज़ होते हैं, जिनके पास नॉलेज बहुत होती है, हर प्रश्न का उत्तर उनके पास होता है। दुनिया में किस देश की राजधानी कहाँ है, किस देश में क्या क्या है, हर एक बारे में उन बच्चों को सब मालूम होता है। और हम लोग उन शो को देखते हैं, उन बच्चों को देखते हैं और ये सोचते हैं ये सब भगवान की ही कृपा है, भगवान ने उसको एक अलग प्रकार की बुद्धि दी है, यानी भगवान ने उसके ऊपर बहुत बड़ा उपकार किया है बुद्धि देके, दिमाग देके। ऐसा नहीं है, भगवान जो ईश्वर जो होता है वो किसी से भी भेदभाव नहीं करता। जो कुछ भी देता है तो वो सबको बराबर देता है। जो भी बंटवारा करता है वो बराबर बराबर देता है सबको। ऐसा नहीं है कि हम लोग ये सोचते हैं कि उसको बहुत अच्छा दे दिया माइंड, उसको बहुत अच्छा पैसा दे दिया, ऐसा नहीं होता। वो सब क्या होता है कि हमारी कर्मों के ऊपर होता है। अब मैं बात कर रहा था इन बच्चों के बारे में। ये बच्चे मास्टर ब्लास्टर क्यों होते हैं, कैसे होते हैं, क्या आप ये जानते हैं? बहुत से लोग इस प्रश्न का उत्तर जानते भी होंगे और बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो नहीं भी जानते होंगे, और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो जानना ही नहीं चाहते।
लेकिन मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि इसको आप जानिए। होता क्या है, हम आप, आपको बताऊँ। हम सभी लोग ये जानते हैं कि आत्मा कभी नहीं मरती। आत्मा कभी भी नहीं मरती। चेतना जो है हमारे शरीर में, वो उसका अंत कभी नहीं होता। ये शरीर का अंत हो जाता है। तो होता यह है कि जितना अधिक हम अपनी चेतना को शक्तिशाली बना लेंगे, जितना भी अधिक हम अपनी चेतना को शक्तिशाली बना लेंगे और इस शरीर को छोड़कर अगर हम दूसरे शरीर में प्रवेश करेंगे तो हमारी जो चेतना होगी वो बदल नहीं जाएगी, बल्कि वही शक्तिशाली चेतना होगी जो उस शरीर में जाएगी। जब आपकी शक्तिशाली चेतना है, आपको हर प्रकार की नॉलेज है, तो वो जो ज्ञान होता है, बचपन में बताया भी गया था हम लोगों को कि बेटा कि चोर जो होता है वो आपके पैसे को चुरा सकता है, लेकिन जो चोर होगा वो आपको के ज्ञान को या आपकी विद्या को नहीं चुरा सकता, कोई भी नहीं चुरा सकता, कोई भी उस पर कब्जा नहीं कर सकता। आपको पैसे से हानि पहुंचा सकता है, हर प्रकार से हानि पहुंचा पहुंचा सकता है, लेकिन आपकी शैक्षिक योग्यता जो होगी उस पर हानि नहीं पहुंचा सकता। यानी जो कुछ भी आपको पता है, मालूम है, जो भी नॉलेज है आपको, उस नॉलेज को कोई भी छीन नहीं सकता। तो इसी प्रकार से जब आपकी चेतना शक्तिशाली होगी तो उस चेतना को कोई भी आदमी, कोई भी उस चेतना को निर्मल, निर्बल नहीं कर सकता, कमज़ोर नहीं कर सकता। तो यही होता है कि वो शक्तिशाली चेतना ने फिर दोबारा जन्म लिया, यानी दोबारा शरीर में प्रवेश किया और उसने जन्म लिया, और वही फिर छो, उस छोटे बच्चे में कौन सी चेतना है? वो है शक्तिशाली चेतना, जो उसने पिछले जन्म में ध्यान से, साधना से अपनी चेतना को शक्तिशाली बना लिया और फिर अगला जन्म लिया, तो वो चेतना, तो वो बच्चा जो होगा वो शक्तिशाली होगा, यानी उसकी जो अंदर जो चेतना है वो शक्तिशाली चेतना है। तो फिर वो जो भी कार्य करेगा तो वो कैसे कार्य करेगा? अच्छे, यानी कि ऐसे कि लोग आश्चर्य करेंगे। तो इन्हीं बच्चों को हम जब देखते हैं तो इनको ये लोग फिर आश्चर्य करते हैं इस बच्चे को देखकर।
तो ये चीज़ होती है। इस सबसे हमको इस बात को सोचना पड़ेगा कि हमें अपनी चेतना को शक्तिशाली बनाना है। अपनी चेतना को हम शक्तिशाली बनाएँगे। अगर हम अपनी चेतना को इस जन्म में शक्तिशाली बना लेते हैं तो जब भी हमारा जन्म होगा अगला जन्म, तो मेरी चेतना शक्तिशाली रहेगी और अगले जन्म में फिर हमको जो कुछ हम चाहते हैं वो हमको प्राप्त होगा, जो हमको इस जीवन में नहीं मिल पाया, इस जन्म में हमको नहीं मिल पाया। आपके क्या विचार हैं ये हमें कमेंट बॉक्स में आके बताइए। और तब तक के लिए जय गुरुदेव, जय महर्षि जी।